हे गाइस, देखिए आज मैं शॉर्ट में आपको कुछ चुनिंदे स्टॉक के बारे में बताऊंगा। जब भी लास्ट वीडियो होता है तो मैं जल्दी जल्दी आपको इन्फॉर्मेशन दे देता हूं। कुछ अपडेट के तौर पे बता देता हूं, जैसे कि Vikas multicorp आज मतलब इसने आज अगर आज के डेट में अगर हम देखें तो इसने कुछ ज़्यादा अच्छा खासा सर्किट दिखाया था, तो लगभग एट टू नाइन परसेंट के आसपास यहाँ पर देख सकते हैं एट टू नाइन परसेंट के आसपास जो है इसमें जंप देखने को मिला। मतलब फर्स्ट टाइम मेरे हिसाब से लग रहा है कि भाई दस परसेंट के आसपास तेज़ी देखने को मिली, नहीं तो पहले ये जब भी भागता था भाई फाइव परसेंट के आसपास ही भागता था, सही है। तो देखो यहाँ पर इसने क्या किया, थोड़ी बहुत गिरावट में था, गिरावट में था, पहले सर्किट मारा फाइव परसेंट का नीचे, फिर यहाँ दस परसेंट का ऊपर सर्किट मारा, तभी तो फाइव परसेंट प्लस में अभी आपको देखने को मिल रहा, सही है। तो इसकी वजह से आपको लगभग यहाँ पर आपको थ्री परसेंट अप में देखने को मिला। अगर आप फाइनली अगर टोटल चार्ट देखना चाहोगे, टोटल चार्ट वगैरह अगर आप देखना चाहोगे, देखो मैं आपको पूरा दिखाऊंगा फाइव ईयर का, सही है। तो लगता नहीं है कि ये लेवल से ज़्यादा ये स्टॉक गिरने वाला है, मतलब एक उम्मीद सी लग रही है। बाकी भी आप देख सकते हो भाई आज के डेट में भी। और भाई जैसे ही मतलब देख सकते हैं, जब ये जब Market ओपन था तब का स्क्रीनशॉट है, देख सकते हैं इलेवन ओ क्लॉक का स्क्रीनशॉट है, यहाँ पर देख सकते हैं इलेवन ओ क्लॉक का स्क्रीनशॉट आपको दिखाया जा रहा इलेवन ओ क्लॉक का। अगर नीचे देखोगे तो भाई यहाँ पर आपको सही से दिख नहीं रहा होगा, लेकिन फिर भी इतना तो जरूर आपको पता चल रहा है। Vikas multicorp यहाँ पर देख सकते हैं लगभग थ्री रुपीज़ के आसपास है। ओपन Market में यहाँ पर देख सकते हैं लगभग खरीदने वाले लोगों की संख्या यहाँ पर देख लीजिए भाई, ये देख सकते हैं ना पूरा भरे हुए हैं, पूरा भरे हुए हैं। बेचने वाले भी देखिए हैं लेकिन थोड़े कम है, सही है, बेचने वाले भी हैं लेकिन थोड़े कम है। यहाँ पर देख सकते हैं खरीदने वाले सभी लोग खरीदने के लिए तैयार हैं। और भाई तब की डिलीवरी देखोगे तो लगभग सिक्सटी सेवेंटी परसेंट के आसपास है। अभी अगर देखेंगे तो लगभग यहाँ पर फिर भी फिफ्टी परसेंट के आसपास है ही, सही है, फिर भी फिफ्टी परसेंट के आसपास है ही। फिर भी लोगों ने माल बेचने की कोशिश नहीं की, लास्ट में फाइनली रखा। देखो भाई मैं आपको बताना चाहता हूँ, ये स्टॉक मैंने खरीदा लेकिन लंबे समय के लिए खरीदा, दो या दस दिन के लिए नहीं खरीदा। अगर दो दिन बाद बोलोगे, दस दिन बाद बोलोगे तो भाई यहाँ पर कोई मतलब कुछ नहीं बता पाऊंगा, समझ रहे हो ना, कुछ नहीं बता पाऊंगा। टाइम दोगे पैसा मिलेगा, पैसा अगर दोगे यहाँ Market में तो आपको कुछ नहीं मिलेगा। और दूसरा जो स्टॉक है टेलीकॉम सेक्टर का Vodafone Idea, जिसमें आजकल आपको तेज़ी देखने को मिले भाई। अगर आप देखोगे तो इसने कुछ कुछ अच्छा खासा तेज़ी देखने को मिला फोर्टी सिक्स परसेंट के आसपास। पहले ये स्टॉक बिलो टेन रुपीज़ के आसपास ही हुआ करता था ज़्यादातर, और ये ट्वेल्व रुपीज़ ये बहुत दिनों के बाद ये पहुंच पाया है भाई। मैं मुझे पता भी है जब ये स्टॉक एट रुपीज़ के आसपास था तब मैंने इसको फिफ्टीन रुपीज़ का टारगेट दिया था। फिफ्टीन रुपीज़ से फिर ये स्टॉक नीचे गिरना स्टार्ट कर दिया। और फिर यहाँ पर देखोगे तो Vodafone Idea में जो ये फाइव जी के बारे में जो खबर आ रही है लॉन्च करने वाली है और कुछ ज़्यादा स्पीड दे रही है, जिसके वजह से Vodafone Idea में आपको कुछ ज़्यादा जो है आपको पॉजिटिव रिजल्ट, जो पॉजिटिव कंज्यूमर बिहेवियर आपको देखने को मिलेगा, इतना बोल सकते हैं पॉजिटिव कंज्यूमर बिहेवियर आपको देखने को मिलेगा, जिस वजह से यहाँ पर स्टॉक में आपको काफ़ी अच्छा तेज़ी देखने को मिल रही है, प्राइस जो है बढ़ाया जाएगा। तो भाई देखो टेलीकॉम सेक्टर में तीन चार कंपनी है जो सही तरीके से चल रही है, उसमें से लास्ट में पेनी स्टॉक्स में आता है Vodafone Idea। अगर मान लेते हैं अगर ये फिर भी सर्वाइव करता रहता, सर्वाइव करता रहता तो भी ये पेनी स्टॉक्स बन सकता है, मल्टी बगर के तौर पे बन सकता है। नहीं तो अगर जियो ने कोई एक्शन लिया, रिलायंस ने अगर कोई एक्शन लिया तो भाई Vodafone Idea को सबसे ज़्यादा नुकसान होगा, एयरटेल को तो, तो उतना ज़्यादा नुकसान नहीं होगा। तो ये भाई रिलायंस के ऊपर डिपेंड करता है, अगर ये Market कैप्चर करना चाहता है तो एक झटके में चाहे तो भाई इसको थोड़ा लॉस में डाल सकता है करके। बाकी अभी लंबे समय के लिए तो Vodafone Idea होल्ड करने में कोई तकलीफ नहीं है भाई अभी लंबे समय में।
और जहाँ तक बात रही भाई कोल इंडिया, देखो यार मेरे हिसाब से कोल इंडिया में पैसा नहीं लगाना चाहिए, वो भी लंबे समय वगैरह के लिए, सही है। कोल इंडिया जैसे स्टॉक अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाएंगे आने वाले दिनों में, क्योंकि ऐसा ज़माना गया भाई, आप पॉल्यूशन आप नहीं फैला सकते हैं। अगर आप पॉल्यूशन फैलाते हो तो मुझे लगता है कि हेवी टैक्स देना पड़ जाएगा आने वाले दिनों में भी। तो भाई 21% के आसपास जो है इसका रिजल्ट में आपको गिरावट देखने को मिला, देख सकते हैं twenty one point four, four percent के आसपास। तो भाई ये तो होना ही था। अभी भी अगर आप पूछोगे, अभी भी अगर आप पूछोगे मुझसे तो मैं आपको बोलना चाहता हूँ आने वाले एक दो क्वार्टर बाय मिस्टेक आपको सही देखने को मिल जाएगा, लेकिन सारे क्वार्टर में आपको केवल एक ही चीज़ देखने को मिलेगा, लॉस, लॉस और लॉस। सही है। तो लंबे समय के लिए कोल इंडिया अच्छा नहीं है भाई। सोचने और समझने की ताकत थोड़ा दूर तक समझो। आजकल क्या चलता है तो भाई टेक्नोलॉजी चलती है, बाकी आप सम, देखो भाई मैं आपको बेचने के लिए नहीं बोल रहा हूँ, आप भी समझदार हो, सही है। तो लंबे समय में मैं आपको बोलूँगा, लंबे समय में ना ही कोल इंडिया ने कभी किसी को कुछ दिया है और ना ही आने वाले दिनों में देगा। और वैसे भी ये, ये, ये कंपनी देख सकते हैं भाई 2010 से 2020 हो चुका है, 10 सालों में इसने कंपनी ने कुछ नहीं दिया। सोच सकते हो ना, 10 साल, 10 साल स्टूडेंट अगर एक साल फेल हो जाते हैं ना तो सुसाइड करने पर चले जाते हैं। मतलब सोचो, सोच लो भाई, स्टूडेंट अगर एक साल भी फेल हो जाते हैं ना तो सुसाइड कर लेते हैं कुछ लोग, और हम यहाँ पर 10-10 साल मतलब अपना टाइम वेस्ट किए जा रहे हैं। सोचो भाई, उनको अगर एक साल वेस्ट हो जाता तो उनको कितनी तकलीफ फील होती है, लेकिन हमें यार यार 10 साल हुआ, 20 साल हुआ, जब 50 साल हो जाता है, जब एक डंडे लेके चलना स्टार्ट करते हैं या उठ नहीं पाते, फिर भी हम नहीं सोचते हैं। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ, एक एक मिनट टाइम ही एक बहुत ऐसी चीज़ है, कीमती चीज़ होती है जिसको हम दोबारा नहीं खरीद सकते, कभी नहीं खरीद सकते, कभी नहीं खरीद सकते। तो ये जो टाइम आप यहाँ पर लगा रहे हो, सही स्टॉक्स पे लगाओ, पैसा आपको मिलेगा और मर्जी आपकी है भाई, आप खरीद भी सकते हो कोल इंडिया अगर आपको अच्छा लगा तो। और एफ एल इंडिया में देख सकते हो भाई, लास्ट जब ये अपना लास्ट डेट में, आज के डेट में यहाँ पर देख सकते हो, आज के डेट में ये सर्किट में आ चुका है, सर्किट, हाँ सर्किट में आ चुका है भाई, देख ही सकते हो मॉर्निंग में। तो ये इसको जो है 10% के सर्किट में लॉक कर दिया गया था। अब देखो आ, कुछ दिन के बाद आपको एक दो दिन के बाद इसमें आपको गिरावट देखने को मिलने वाला है भाई, सही है। पहले सोच लो, समझ लो, कुछ दिन के बाद आपको यहाँ पर गिरावट देखने को मिलने वाला। गिरावट का मतलब वो गिरावट नहीं, मीनिंगफुल करेक्शन, हेल्दी करेक्शन आपको देखने को मिलने वाला है। क्योंकि मैंने आपको पहले बताया था हर क्वार्टर रिजल्ट में ये जो है आपको कम से कम थर्टी टू फोर्टी परसेंट के आसपास रिटर्न देता है। अब इसकी बारी आ चुकी है भाई थोड़ा कंसोलिडेट करने का। कंसोलिडेट करने का मतलब अब ये बहुत लंबा दौड़ने के बाद क्या करता है, रेस्ट मोड में जाते हैं भाई, रेस्ट मोड में जाते हैं। और रेस्ट मोड में जाएंगे तो भाई बहुत सारे लोग सोचेंगे भाई आप प्रॉफिट नहीं दे रहा है, ऐसा कुछ नहीं होता। जब भी स्टॉक चलता है रेस्ट मोड में जाता है, चलता है रेस्ट मोड में जाता है, चलता है रेस्ट मोड में जाता है, ऐसा ये स्टॉक चलता है भाई लंबे समय में। बाकी आप भी देख सकते हो भाई, दुनियादारी आपको भी सही तरीके से पता है। और अगर आप स्टॉक Market में नए हो, अपने डीमेट अकाउंट वो ओपन करना चाहते हैं तो एल में ओपन कर सकते हैं। इंडिया का बेस्ट ब्रोकरेज हाउस देखने को मिला। ज़्यादातर लोग कंफ्यूज होते हैं कहाँ डीमेट अकाउंट ओपन करना सही होगा, Upstox, Zerodha, Angel, L कम पैसे में मार्जिन करके आप कहाँ ज़्यादा ज़्यादा बेनिफिट कर सकते हैं। आप स्टॉक में नॉर्मल ऑर्डर सही है, इंट्राडे कवर ब्रेकेड ऑर्डर सही नहीं है, जिस वजह से कंपनी का रेटिंग बैड है।
जीरोधा एंजल की हाल चाल देखेंगे तो भाई नॉर्मल इंटरडे तो सही है, बाकी कवर ब्रेकेड ऑर्डर सही नहीं, जिस वजह से कंपनी का रेटिंग एक का लो, दूसरे का एवरेज है। तीसरा एलिस ब्लू में देखो तो सभी बेस्ट है, एक गुड है तो दूसरा वेरी गुड है, मतलब एलिस ब्लू में सारे फीचर्स और फैसिलिटीज़ अच्छे हैं, कम पैसे में मार्जिन करके आप ज़्यादा ज़्यादा बेनिफिट कर सकते हैं। और भाई यहाँ पर देख सकते हो एलिस ब्लू को कई जगह अवार्ड भी मिल चुका है, बिल्कुल फ्री में आपका लाइफ टाइम के लिए डीमेट अकाउंट ओपन करता है, एक रुपये भी आपसे चार्जेस नहीं लिया जाता। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से जाकर अपना डीमेट अकाउंट ओपन कर सकते हो। जैसे डीमेट अकाउंट ओपन करते हो इस नंबर पर बोलिए, आपको टेलीग्राम चैनल में ऐड करेंगे। कोई भी प्रॉब्लम, समस्या या तकलीफ देखने को मिल रही है डीमेट अकाउंट ओपन करते समय तो आप इस नंबर पर बोल सकते हो, व्हाट्सअप या एसएमएस करके, क्योंकि ये एलिस ब्लू का ब्रोकर का नंबर है। बाकी डिस्क्रिप्शन में लिंक है भाई, वहाँ से जाके अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन कर ही सकते हैं आप लोग।